नमस्ते फ्रेंड्स, मैं Pushpendra Gurjar Discovery Classes Jaipur YouTube channel में आप सभी मित्रों का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। मित्रों, ये जो मैं वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए, ये Rajasthan Police और ग्राम सेवक के लिए खासकर। आज से मैं आपको स्टार्ट करने वाला हूं राजस्थान का इतिहास, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो टॉपिक आपके एग्जाम में दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम इसमें पढ़ते हैं राजस्थान का नामकरण, यानी राजस्थान का जो नामकरण है किन किन चरणों से होकर के, जिसको हम वर्तमान में राजस्थान बोलते हैं। तो एक प्रकार से ये आपका जनरल इंट्रोडक्शन है। तो आप सबसे पहले हेडिंग लिखोगे राजस्थान का नामकरण। क्या? राजस्थान का नामकरण, ये जनरल इंट्रोडक्शन है राजस्थान का, आपका एक प्रकार से पहली क्लास है। मित्रों, जो राजस्थान का जो नामकरण किया गया, जिस प्रदेश को, जिस भूभाग को, जिस क्षेत्रफल को, जिस स्थान को वर्तमान में आज हम राजस्थान शब्द के नाम से जानते हैं, उसको प्राचीन समय में किस नाम से जाना जाता था, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊं मित्रों, प्राचीन समय में यानी रामायण के दौरान, क्योंकि रामायण किसने लिखी? वाल्मीकि के द्वारा लिखी गई। और वाल्मीकि ने इस प्रदेश के लिए एक शब्द का उपयोग किया था जिसको अपन बोलते हैं मरुकांतार शब्द का प्रयोग किया गया था। किसका? तो मैं एक स्टेप बाय स्टेप हम साथ में नोट भी करते चलते हैं। तो किसके द्वारा, यहां से हम नोट करेंगे, यानी रामायण में, रामायण में किसने? वाल्मीकि जी ने। किसके लिए? राजस्थान प्रदेश के लिए, राजस्थान प्रदेश के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया सर्वप्रथम? तो राजस्थान प्रदेश के लिए इसने एक प्रयोग किया था जिसका नाम था मरुकांतार। इस मरुकांतार शब्द का प्रयोग किया सर्वप्रथम। तो कौन सा शब्द दिया? मरुकांतार शब्द दिया। और ये वाल्मीकि जी के द्वारा क्या लिखी गई? रामायण लिखी गई, जिसको हम किस नाम से जाना जाते हैं? इसको सहस्त्र संहिता के नाम से भी जाना जाता है। रामायण का और दूसरा नाम क्या है? सहस्त्र संहिता के नाम से भी जाना जाता है, सहस्त्र संहिता के नाम से। और मैं कहूं कि ये जो रामायण है ये भारत का सबसे बड़ा ग्रंथ है, सबसे बड़ा ग्रंथ।
तो सबसे बड़ा ग्रंथ कौन सा है? रामायण। किसके द्वारा लिखा गया? ये वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया। और सहस्त्र संहिता कहा जाता है इसको। और इसके अंतर्गत इस प्रदेश के लिए सर्वप्रथम किस नाम का उपयोग किया गया? मरुकांतार शब्द का नाम सुझाया गया, ये उपयोग में लिया गया था। अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, एक शिलालेख मिला है जिसको अपन बोलते हैं बसंतगढ़ शिलालेख। कौन सा शिलालेख है? इस बसंतगढ़ शिलालेख में, बसंतगढ़, इस बसंतगढ़ शिलालेख, मेरे प्यारे दोस्तों, इस बसंतगढ़ शिलालेख, और ये जो बसंतगढ़ शिलालेख है ये कहां से मिला है? तो ये मिला है खीमल माता मंदिर, खीमल माता मंदिर। और ये खीमल माता मंदिर के पास से मिला है। और खीमल माता का मंदिर कहां पर है? तो ये सिरोही जिले में स्थित है, सिरोही जिले में स्थित है। और स्थान पूछा जाए तो बसंतगढ़ स्थान पर खीमल माता के मंदिर के पास से एक शिलालेख मिला है। ये जो शिलालेख है मेरे प्यारे दोस्तों, ये छह सौ बयासी ईस्वी का शिलालेख है, छह सौ बयासी ईस्वी विक्रम संवत। कौन सा संवत? ये विक्रम संवत का शिलालेख है। और इस शिलालेख के अंतर्गत जो वर्तमान राजस्थान प्रदेश है, इस प्रदेश को किस नाम से सुझाया गया है? तो इस शिलालेख के अंतर्गत इस प्रदेश के लिए नाम लिया गया है, वो नाम लिया गया है कौन सा? राजस्थानियादित्य। राजस्थानियादित्य। इस वर्तमान राजस्थान प्रदेश के लिए इस शिलालेख के अंतर्गत कौन सा नाम दिया गया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें दिया गया राजस्थानियादित्य, यानी जिस भूभाग को हम वर्तमान में राजस्थान प्रदेश के नाम से जानते हैं, इसको छह सौ बयासी ईस्वी विक्रम संवत में एक इसके लिए नाम सुझाया गया और वो नाम दिया गया था इस प्रदेश के लिए राजस्थानियादित्य नाम दिया गया। किस शिलालेख के अंतर्गत? तो बसंतगढ़ शिलालेख। और बसंतगढ़ शिलालेख कहां से मिला है? तो खीमल माता मंदिर सिरोही से ये प्राप्त हुआ है। अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम देखते हैं आगे इस वर्तमान राजस्थान प्रदेश के लिए एक अंग्रेज अधिकारी थे जिनका नाम था जॉर्ज थॉमस। जॉर्ज थॉमस। इस जॉर्ज थॉमस के द्वारा सर्वप्रथम इसके लिए एक प्रयोग किया गया था नाम, और वो नाम दिया गया था राजपूताना।
जॉर्ज थॉमस के लिए कौन सा नाम दिया गया? तो जॉर्ज थॉमस के द्वारा कब? तो जॉर्ज थॉमस के द्वारा मेरे प्यारे दोस्तों इसने कब दिया? तो 1800 ईस्वी में। कौन सी ईस्वी में? 1800 ईस्वी में इस प्रदेश के लिए क्या नाम दिया गया? तो राजपूताना नाम शब्द का प्रयोग किया गया किसके द्वारा? जॉर्ज थॉमस के द्वारा, जिसको हम वर्तमान में राजस्थान बोलते हैं। अच्छा, इसके बाद में 1805 ईस्वी में, कौन सी ईस्वी? 1805 ईस्वी में एक दूसरे हुए थे विलियम, विलियम फ्रैंकलिन, फ्रैंकलिन। इस विलियम फ्रैंकलिन के द्वारा कौन सी ईस्वी में? 1805 ईस्वी में एक पुस्तक लिखी गई, the military memoirs of mister George Thomas. क्या लिखी? यहां लिख देता हूं, the military memoirs of mister George Thomas, George Thomas किसके द्वारा लिखी गई? ये विलियम फ्रैंकलिन के द्वारा लिखी गई, the military memoirs of mister George Thomas. ये जो the military memoirs of mister George Thomas पुस्तक लिखी गई विलियम फ्रैंकलिन के द्वारा लिखी गई 1805 ईस्वी में। और इस विलियम फ्रैंकलिन ने इस पुस्तक के माध्यम से बताया कि जॉर्ज थॉमस ने जो राजपूताना नाम दिया है वो सही है। यानी विलियम फ्रैंकलिन ने जॉर्ज थॉमस के द्वारा दिए गए राजपूताना नाम का समर्थन किया था। किसके द्वारा? तो विलियम फ्रैंकलिन के द्वारा किया गया था 1805 ईस्वी में। और 1805 ईस्वी में इस पुस्तक का जो प्रकाशन हुआ, इसका प्रकाशन तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका प्रकाशन कहाँ से हुआ? तो इसका प्रकाशन लंदन से हुआ। और कब हुआ? 1805 ईस्वी में हुआ। इसके बाद में एक दूसरे पॉलिटिकल एजेंट थे पीए, यहां मैं लिख देता हूं, और पॉलिटिकल एजेंट उनका नाम क्या था? तो कर्नल जेम्स टॉड हुए। कौन से? Colonel James Tod, James Tod. मेरे प्यारे दोस्तों ये जो कर्नल जेम्स टॉड हुए ये सर्वप्रथम 1817 ईस्वी में राजस्थान आए थे। कब आए? राजस्थान आए। यानी पहली बार राजस्थान कब आए थे? तो 1817 ईस्वी में राजस्थान आए थे पहली बार। लेकिन यहां पे पॉलिटिकल एजेंट बनकर कब आए? तो आपको याद रखना है कि 1822 ईस्वी में क्या बन के आए? पीए, पॉलिटिकल एजेंट बन करके राजस्थान आए।
बनकर राजस्थान आए थे, राजस्थान आए। तो आपको याद रखना है, पहले तो ये भ्रमण के उद्देश्य से आए थे 1817 ईस्वी में, लेकिन 1822 ईस्वी में राजस्थान के पॉलिटिकल एजेंट बनकर के कौन आए? कर्नल जेम्स टॉड राजस्थान आए थे। और ये कहाँ गए? तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये मेवाड़ और मारवाड़, मेवाड़ और मारवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट बनकर के ये क्या आए थे? राजस्थान आए थे। मेवाड़ मारवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट बनकर के प्रारंभ में राजस्थान आए थे। कौन? Colonel James Tod. अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, कर्नल जेम्स टॉड को इसने एक पुस्तक लिखी और कर्नल जेम्स टॉड की जो पुस्तक है, उस ये पुस्तक का नाम क्या है? तो इसने पुस्तक जो लिखी वो लिखी the military memoirs of mister, अच्छा ये तो अलग थी, इनकी थी, इसने लिखी the central and western, the central and western Rajput, the central and western Rajput states of India. क्या लिखी? The central and western Rajput states of India. इसी का दूसरा नाम क्या था? इसी पुस्तक का दूसरा नाम था the analysis, the analysis and antiquities, antiquities, the analysis and antiquities of Rajasthan, Rajasthan. तो दूसरे इसी पुस्तक का दूसरा नाम क्या था? The analysis and antiquities of Rajasthan, the central and western Rajput states of India. ये किसकी थी? कर्नल जेम्स टॉड की। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक थी, इनका जो प्रकाशन हुआ, क्या प्रकाशन, और प्रकाशन, इनका प्रकाशन भी कहाँ से हुआ था? लंदन में हुआ और दो भागों में हुआ था। कितने भागों में? प्रकाशन दो भागों में हुआ। पहला जो भाग था वो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशन हुआ और दूसरा जो भाग था उसका प्रकाशन कब हुआ? 1832 ईस्वी में प्रकाशन हुआ, दोनों का लंदन में। किसका? कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तकों का। अच्छा प्यारे दोस्तों, कर्नल जेम्स टॉड ने इन पुस्तक के अंतर्गत, यानी इस पुस्तक, एक ही पुस्तक है, दो पार्टों में डिवाइड हुई, तो इस पुस्तक के अंतर्गत इस प्रदेश के लिए, यानी जिसको हम वर्तमान में राजस्थान कहते हैं, तो इस प्रदेश, इस पुस्तक के लिए क्या नाम उपयोग दिया राजस्थान के लिए? तो रायथान, रायथान राजस्थान और रजवाड़ा क्या नाम उपयोग में लिए गए? तो रायथान, राजस्थान और रजवाड़ा इस वर्तमान राजस्थान प्रदेश के लिए इस पुस्तक में कौन सी में, the central and western Rajput states of India, इसी का दूसरा नाम है the analysis and antiquities of Rajasthan. इन पुस्तक या इस पुस्तक के दौरान राजस्थान, रायथान और रजवाड़ा तीन शब्द दिए गए इस प्रदेश के लिए। यानी मैं कहूं कि सर्वप्रथम राजस्थान शब्द का उपयोग किसके द्वारा किया गया? तो इस प्रदेश के लिए कर्नल जेम्स टोड के द्वारा किया गया। मेरे प्यारे दोस्तों, कर्नल जेम्स टोड ने ये जो पुस्तक लिखी ये किसके कहने से लिखी? तो ये मारवाड़ शासक था। कहाँ का शासक? मारवाड़, यानी जोधपुर का जो शासक था, और जोधपुर का शासक जसवंत सिंह के कहने पर, जसवंत सिंह, इस जसवंत सिंह के कहने पर, कहने पर क्या लिखी? तो पुस्तक लिखी थी। पुस्तक लिखी किसके कहने पर? तो मारवाड़ शासक जसवंत सिंह के कहने पर कर्नल जेम्स टोड के द्वारा राजस्थान का इतिहास लिखा गया। अच्छा, कर्नल जेम्स टोड को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसके उपनाम क्या? इसके उपनाम तो मेरे प्यारे दोस्तों यहां मैं लिख देता हूं उपनाम। इसको उपनाम क्या है? तो इसको बोला जाता है घोड़े वाले बाबा, घोड़े वाले बाबा, घोड़े वाले बाबा। और राजस्थान के इतिहास के पितामह। तो राजस्थान के इतिहास के पितामह के नाम से भी किसको जाना जाता है? कर्नल जेम्स टोड को जाना जाता है। कौन कौन से नाम से? एक तो इनको घोड़े वाले बाबा के नाम से जाना जाता है और दूसरा राजस्थान के इतिहास के पितामह के नाम से भी किसको जाना जाता है? कर्नल जेम्स टोड को जाना जाता है। अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, दूसरे हुए हैं गौरी शंकर हीराचंद ओझा। ये गौरी शंकर हीराचंद ओझा के द्वारा कर्नल जेम्स टोड की पुस्तकों का हिंदी रूपांतरण किया गया। तो किसके द्वारा? गौरी शंकर हीराचंद ओझा के द्वारा किया गया। तो आपको याद रखना है कौन सा, दूसरा नाम भी आप याद रखोगे। आ, ये मैं यहां लिख देता हूं, यह पुस्तक का हिंदी रूपांतरण, यहां पे पुस्तक का हिंदी रूपांतरण, हिंदी रूपांतरण, तो रूपांतरण यानी इन पुस्तकों को हिंदी में ट्रांसलेट किसके द्वारा किया गया? तो वो किसके द्वारा किया गया? गौरी शंकर हीराचंद ओझा, गौरी शंकर हीराचंद ओझा। किसके द्वारा? तो गौरी शंकर हीराचंद ओझा के द्वारा इन पुस्तकों का क्या किया गया? हिंदी रूपांतरण किया गया। किसकी पुस्तकों का? कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तकों का हिंदी रूपांतरण किनके द्वारा किया गया? गौरी शंकर हीराचंद ओझा के द्वारा किया गया। एक दूसरे हुए यति ज्ञानचंद्र जैन। कौन थे? यति ज्ञानचंद्र जैन। एक थे यति ज्ञानचंद्र जैन। मेरे प्यारे दोस्तों, ये यति ज्ञानचंद्र जैन, ये कर्नल जेम्स टॉड के गुरु थे। किसके? जेम्स टॉड के क्या थे? के गुरु थे। क्योंकि राजस्थान का जो भ्रमण करवाया गया था कर्नल जेम्स टॉड को, तो वो यति ज्ञानचंद्र के निर्देशन में हुआ था। यति ज्ञानचंद्र ने कर्नल जेम्स टॉड को राजस्थान का, संपूर्ण राजस्थान का भ्रमण करवाया, इसलिए इसको क्या बना दिया? ये मान लिया गया, गुरु मान लिया गया। यानी कर्नल जेम्स टॉड के जो गुरु थे तो वो कौन थे? यति ज्ञानचंद्र जैन थे, जिन्होंने कर्नल जेम्स टॉड को राजस्थान का भ्रमण करवाया गया था। तो यानी मेरे प्यारे दोस्तों, इस प्रदेश के लिए राजस्थान शब्द सर्वप्रथम कब सुझाया गया था? तो सर्वप्रथम कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा राजस्थान शब्द सुझाया गया अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, जब ये पुस्तक लिखी the central and western Rajput states of India. इस पुस्तक के दौरान इस भूभाग के लिए कौन सा शब्द सुझाया गया? आ, राजस्थान शब्द सुझाया गया। अब मेरे प्यारे दोस्तों, यानी वर्तमान में जो राजस्थान का जो क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर, ये यानी संवैधानिक इस रूप से इसे राजस्थान प्रदेश का दर्जा कब दिया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों, नाम तो पहली बार इसने दे दिया था कर्नल जेम्स टॉड उनतीस में, लेकिन आपको याद रखना है किस रूप से, संवैधानिक रूप से। तो मैं यहां लिख देता हूं कौन से रूप से, संवैधानिक है। अच्छा इधर लिख देता हूं, यहां दिखाई नहीं देगा, तो यहां संवैधानिक रूप से, संवैधानिक रूप से राजस्थान प्रदेश को प्रदेश का दर्जा। तो संवैधानिक रूप से राजस्थान प्रदेश को दर्जा कब दिया गया? 26 जनवरी, 26 जनवरी और 1950 ईस्वी को। कब? 26 जनवरी। यानी इस भूभाग के लिए संवैधानिक रूप से नाम कब दिया गया? तो 26 जनवरी 1950 को दिया गया। लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि वर्तमान राजस्थान कब अस्तित्व में आया, जो आज वर्तमान में जो क्षेत्रफल है जिसके अंतर्गत 33 जिले, 33 जिले और जो तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है, ये वर्तमान राजस्थान का अस्तित्व में आया। इस प्रकार से अगर पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है कौन सा वर्तमान राजस्थान, वर्तमान वर्तमान राजस्थान राजस्थान कब अस्तित्व में आया? अस्तित्व अस्तित्व में आया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वर्तमान राजस्थान कब अस्तित्व में आया? तो ये आया था एक नवंबर एक नवंबर 1956 ईस्वी को। कब आया? तो वर्तमान राजस्थान कब अस्तित्व में आया? एक नवंबर 1926 को, छत्तीस, सॉरी, एक नवंबर 1956 को। और संवैधानिक रूप से इस प्रदेश के लिए राजस्थान शब्द का प्रयोग कब किया गया? तो यानी संवैधानिक रूप से अस्तित्व में कब आया? तो 26 जनवरी 1950 को। और वर्तमान स्वरूप जो है 33 जिले, और मैं कहूं कि जो क्षेत्रफल जो तीन लाख बयालीस दो सौ उनतालीस राजस्थान के एकीकरण के बाद में जो अस्तित्व में आया वो कब आया? 1 नवंबर 1956 को अस्तित्व में आया। तो ये आप ये आपको याद रखना था मेरे मित्रों, राजस्थान का नामकरण। ये आज की पहली क्लास है और Rajasthan Police और खासकर block development officer, village development officer वालों के लिए, ग्राम विकास अधिकारी वालों के लिए आज से ये हिस्ट्री की क्लास भी आपको इस पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। एक बार रिवीजन करवा देता हूँ। राजस्थान के नामकरण के बारे में हम पढ़ रहे थे। रामायण में वाल्मीकि जी के द्वारा सर्वप्रथम इस प्रदेश के लिए मरुकांतर शब्द का उपयोग किया गया। इसको सहस्त्र संहिता कहा जाता है। रामा, रामायण को सबसे बड़ा ग्रंथ है। एक शिलालेख है बसंतगढ़ शिलालेख। मित्रों, इस बसंतगढ़ शिलालेख ये खीमल माता मंदिर से पास हुआ है। बसंतगढ़ स्थान है सिरोही में। जो ये जो शिलालेख है कब का है? छह सौ बयासी ईस्वी का है। और इस शिलालेख के अंतर्गत क्या नाम सुझाया गया है? राजस्थानिया दित्त शब्द का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस नाम के एक अंग्रेज हुए थे, इन्होंने इस प्रदेश के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया। और 1805 में विलियम फ्रैंकलिन, ये जो विलियम फ्रैंकलिन और इसने उन्होंने पुस्तक लिखी the military memoirs of mister George Thomas. देखो आपको कंफ्यूज नहीं होना, एक जॉर्ज थॉमस लिखा है, आप समझ जाओ कहीं कि पुस्तक जॉर्ज थॉमस, ये जॉर्ज थॉमस की नहीं है, पुस्तक किसकी है? विलियम फ्रैंकलिन की पुस्तक है। और ये विलियम फ्रैंकलिन, इनकी अगर मृत्यु आप पूछना चाहो तो मेरे प्यारे दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी बीकानेर में, याद रखना आपको। इनकी इसकी मृत्यु कहाँ पे हुई? तो बीकानेर में इनकी मृत्यु हुई थी। इसके बाद में अठारह सौ उनतीस ईस्वी में ये colonel James Tod political agent, ये 17 में राजस्थान आए थे। 1822 ईस्वी में पॉलिटिकल एजेंट बनकर राजस्थान आए और मेवाड़ मारवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट थे। इन्होंने पुस्तक लिखी the central and western Rajput states of India, और दूसरी इसी का दूसरा नाम था the analysis and antiquities of Rajasthan. ये मारवाड़ के शासक जसवंत सिंह के कहने से लिखी पुस्तक।
और इसका हिंदी रूपांतरण किसने किया है? तो गौरी शंकर हीराचंद ओझा के द्वारा इस पुस्तक का हिंदी रूपांतरण किया गया है। इसके अलावा इस पुस्तक का दो पार्टों में डिवाइडेशन हुआ। ये पुस्तक दो भागों में विमोचन हुआ इसका, लंदन में हुआ एक अठारह सौ उनतीस ईस्वी में और एक अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में। इस पुस्तक के दौरान रायथान, राजस्थान और रजवाड़ा शब्द प्रयोग किया गया इस राजस्थान भूभाग के लिए। और यति ज्ञानचंद्र जैन, ये कर्नल जेम्स टॉड के गुरु थे। इन्होंने राजस्थान का भ्रमण कर्नल जेम्स टॉड को किसके निर्देशन में? यति ज्ञानचंद के निर्देशन में करवाया गया था। इसके अलावा मेरे प्यारे दोस्तों, कर्नल जेम्स टॉड को किस नाम से जाना जाता है? तो घोड़े वाले बाबा और राजस्थान के पिता, इतिहास के पितामह के नाम से भी कर्नल जेम्स टॉड को जाना जाता है। इसके अलावा मैंने बताया कि जो वर्तमान राजस्थान जो कब अस्तित्व में आया तो 1 नवंबर 1956 को आया, लेकिन इसको संवैधानिक रूप से दर्जा कब दिया गया? तो 26 जनवरी 1950 को संवैधानिक रूप से दर्जा दिया गया। और राजस्थान का राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है राजस्थान, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है मित्रों? तो राजस्थान दिवस मनाया जाता है 30 मार्च को। कब? तो राजस्थान दिवस मनाया जाता है 30 मार्च को। मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी जानकारी आपको पहले भी कई बार आपने यूट्यूब पे या कोचिंग क्लासेज के अंतर्गत या बुक्स के अंतर्गत पढ़ ली होगी। सामान्य जानकारी थी, जनरल इंट्रोडक्शन था Rajasthan Police और ग्राम सेवक के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और जो भी आपके मित्र ये कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं तो उनको एक बार ये शेयर कर देना, उनको बता भी देना कि इस यूट्यूब चैनल पे Discovery classes पे आपको हिस्ट्री और ज्योग्राफी की रेगुलर क्लास सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको वीडियो मिलेंगी, तो आप उनको देखना ना भूलें, ज़रूर देखें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।